दो भुजनों के वीच कम से कम 5-6 घंटे का अंतर होना चाहिए जीने का आदर्श तरीका तो ये होगा कि जीवन में नीन ही न हो पर अभी ये संभव नहीं है क्योंकि शरीर में अब भी कुछ जड़ता यानि इनर्शिया है तो नीन कम से कम हो बाकी समय शरीर आराम से रहे गुनगुने पानी में थोड़ा सा शहद मिला कर पिएं ऐसा रोज करें और आप पाएंगे धीरे धीरे खून में आरबीसी बढ़ जाएंगे अगर भोजन की बात करें सबसे महत्वपूर्ण चीज जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए वो ये है किसी दिन जब आप कोई भोजन खाते हैं चाहे आप जो भी खाते हैं आपको ध्यान रखना चाहिए कि वो भोजन कितनी जल्दी पचकर आपका हिस्सा बन जाता है कोई भी भोजन अगर तीन घंटे से जादा पेट में रहता है यानि आपने खराब खाना खाया है वो भोजन या तो आप छोड़ दें या कम से कम खाए अगर भोजन तीन घंटे में पेट से आतों तक पहुँच जाता है यानि आप कुछ ऐसा खा रहे हैं जिसे आपका सिस्टम अच्छे से पचा पाता है शायद वो सबसे अच्छा भोजन न हो पर सिस्टम उसे पचा पा रहा है और दो भोजनों के बीच अगर आप 5-6 घंटों की दूरी बनाए रखते हैं और बीच में अगर कुछ भी न खाया जाए तो आप पाएंगे कि कोशिकाओं या सेल्स के स्थर पर सिस्टम में सफाई होगी सेलिलर स्थर की ये सफाई स्वस्थ जीवन के लिए सबसे जरूरी और सबसे ज़ादा महत्वपून है तो दो भोजनों के बीच कम से कम 5-6 घंटों का अंतर होना चाहिए अगर आपकी उमर 30 से ज़्यादा है तो दिन में दो बार दो बार अच्छे से भोजन करना काफी होगा एक सुबै का भोजन और एक शाम का शाम के भोजन के बाद कम से कम 3 घंटे रुक कर सोना चाहिए और कुछ शारिरिक काम होना चाहिए जरूरी नहीं है कि बहुत भारी या जोरदार गतिविदी हो बस थोड़ी सी सेर या शायद थोड़ा सा डानस या ऐसा कुछ अपने लिए कुछ ऐसा करें ताकि शाम के भोजन के बाद कम से कम 20 से 30 मिनट कुछ शारिरिक काम हो ऐसा करने से आपका सिस्टम काफी स्वस्थ होगा एनीमिया होना यानि खून ने अपना लोहा खो दिया है यानि आपने अपनी ताकत खो दिया है ठीक है? शरीर की ताकत चली गई आप ठका हुआ महसूस करेंगे बेवज़ा ठकावट होगी क्योंकि जब लोहा कम हो जाता है तब खून का ऑक्सीजन शरीर में अच्छे से नहीं पहुँचता यानि आपका शरीर, आपका हरदय, आपका दिमाग सब कुछ ज़्यादा काम नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास ऑक्सीजन कम है तो खून में ऑक्सीजन की मातरा को बढ़हना एक जरूरी चीज़ है क्योंकि शरीर की सेहत, उसका खुद को आसानी से जीवन्त करना इसके लिए खून में ज़्यादा ऑक्सीजन होनी चाहिए और ये ख्शमता कम हो जाएगी खास कर महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए उनके शरीर की प्रक्रिया के कारण उनमें हीमोग्लोबिन की कमी हो सकती है जिससे खून में ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं समा पाएगा और बेवजह वो ठक जाएंगी अगर आर्बिसी कम है तो बुद्धी पर भी असर होगा क्योंकि दिमाग में ऑक्सीजन कम होगा तो इसका असर शरीर और दिमाग दोनों पर होगा तो इससे बचने का एक सरल तरीका है रोजाना हलके गरम पानी में थोड़ा शहद मिला कर पिना रोजाना ऐसा करें इससे धीरे धीरे आर्बिसी की मात्रा बढ़ जाएगी खून में ज़्यादा ऑक्सीजन होगा तो अचानक ज़्यादा उर्जा महसूस होगी अचानक सब सक्रीव हो जाएगा शरीर का काया कल्प होगा मृत कोशिकाओं के जगा नई कोशिकाओं पैदा होंगी जो जड़ता आप अपने शरीर में और अपने मन में महसूस करते हैं वो बहुत कम होने लगेगी तो शहद हमारे सिस्टम पर अलग-अलग असा डालता है कच्चे शहद का एक तरह का असर होता है ठंडे पानी में पीने से उसका असर अलग होता है हलके गरम पानी में पीने से अलग ही असर होता है हम यहाँ इसे हलके गरम पानी में पीकर सिस्टम को खोलना चाहते हैं उबलते पानी में डालने से शहद का कुछ हिस्सा जहरीला हो जाता है तो इसे कभी भी उबलते पानी में डालना चाहिए या इसे पकाना नहीं चाहिए मैं जानता हूँ कि पश्चे में लोग शहद के केक बनाते हैं, वो इसे पकाते हैं, एक तापमान को पार कर जाने के बाद शहद जहरीला हो जाता है तो आपको इसे ऐसे तापमान में रखना चाहिए कि ये पीने लायक हो इसे गुन-गुने पानी में डालें, उबलती हुई गर्म चीजों में इसे न डालें देखिए नींद अपने आप में जीवन की जरूरत नहीं है शरीर को नींद नहीं आराम चाहिए नींद आराम का बस एक रूप है कई लोग ऐसा सोचने लगे हैं तमिल लाडू में अगर कोई कहे रेष्ट पर निकरांगा यानि वे सो रहे हैं जरूरी नहीं है, बैट कर भी आराम हो सकता है, है न? खड़े होकर भी आराम हो सकता है दौरते दौरते खड़े हो जाने पर भी आराम मिलता है आप खड़े थे अगर आप बैट जाएं तब भी आराम मिलता है आराम करने के कई तरीके हैं सबसे जरूरी बात यह है कि आराम यानि आप उर्जा का equation बदल रहे हैं यानि उर्जा का खर्च कम हो रहा है पर इसकी पैदावार उसी तेजी से हो रही है तो कुछ समय बाद ताजगी महसूस होती है क्योंकि उर्जा कम खर्च हो रही है मूल रूप से आप उर्जा को मैनेज कर रहे हैं काम करते समय उर्जा जादा खर्च होती है पैदावार जितनी भी हो पर वो काफी नहीं होती कुछ समय में आप ठक जाएंगे क्योंकि भारी खपत हुई है खर्चा कम करके पैदावार बढ़ाई जाए तो कुछ समय में जादा उर्जा महसूस होती है सबसे बहतरीन तरीका तो ये होगा कि जीवन में नीन ही ना हो पर अब ही ये संभव नहीं है क्योंकि शरीर में कुछ जड़ता है तो कम से कम नीन ठीक है बाकी समय शरीर को आराम है अगर शरीर आराम से रहे तो नीन तब तक नहीं आती जब तक शरीर एक तरह से ठक न जाए तो शरीर कभी भी नीन नहीं मांगता पर आराम ज़रूर मांगता है अगर आपको यहां आराम से बैठना नहीं आता तो यह ऐसे आराम करेगा इस प्रकर अगर आप बिलकुल आराम से बैठ पाएं तो यह बिना सोए गंटों बैठेगा वरना शरीर को सिर्फ नीन में ही आराम मिलेगा अब ही यहां बैठे बैठे, आप एक सरल काम कर सकते हैं किया आप यहां आकर बैठ जाएं बस अपना ध्यान, अपने सिर के उपर से, अपने पैर के उंगलियों तक ले जाएं और तेखें, क्या सब कुछ धीला और आराम से है या पैसे बैठें इसे जितना हो सके उतनी आराम की स्थिती मिलाएं जितना आपसे हो सके आप हर चीज़ को लेकर सचेतन नहीं है पर होश पूरवक आप जितना सहज बना सकते हैं आप अचानक देखेंगे कि अगर आप 10 बजे सोते हैं और आप बस एक घंटे हां आराम से बैठते हैं तो आपकी नीन आदे घंटे आगे बढ़ जाएगी 10 बजे नीन नहीं आएगी आप खुद ही जागते रहेंगे